आज हिंदी की श्रृंखला में जो हम पठन पाठन करने जा रहे हैं वो है विशेषण। ये थोड़ा लंबा होगा विशेषण एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि इसको समझना थोड़ा सा मुश्किल होता है और इसके विभेद, भेद, उपभेद बहुत सारे हैं। तो मैंने कोशिश की है कि एक ही स्लाइड में ये सब सिमट जाएं, इसलिए आप धैर्य के साथ बने रहें साथ में, और सारी चीज़ें बहुत ही आसानी से ट्रिकी वे में समझाई जाएंगी। तो आप केवल मेरे शब्दों पर ध्यान दीजिएगा और मेरे अंगुलियों पर ध्यान दीजिएगा, विशेषण आपके समझ में आ जाएगा। देखिए विशेषण क्या है। अगर हम बात कर रहे हैं संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाला शब्द, सिंगल लाइन में वो शब्द जो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताए। देखिए आसमान का रंग नीला है, ठीक। देखिए आसमान संज्ञा हो गया और इसकी विशेषता क्या है, नीला। आसमान काला, आसमान नीला, आसमान लाल। तो नीला, काला, लाल क्या है, वो आसमान की विशेषता। संज्ञा और सर्वनाम की जो विशेषता बताए, आसमान की विशेषता नीला है। इसमें नीला विशेषण है क्योंकि वो आसमान संज्ञा की विशेषता बता रहा है। और याद रखिएगा, विशेषण जिस संज्ञा की विशेषता बताता है उसे विशेष्य कहते हैं। कई बच्चों को नहीं समझ में आ जाता। विशेषण हमेशा संज्ञा से पहले, संज्ञा के बाद में आएगा, लेकिन जिस संज्ञा की विशेषता विशेषण बताएगा उसे हम विशेष्य कहते हैं। तो इसका मतलब संज्ञा के साथ लगाकर अगर हम संज्ञा की विशेषता किसी शब्द से बताएं तो उसे हम क्या कहते हैं, विशेषण, ठीक है ना। और जिस संज्ञा की विशेषता बताई जाती है उसे हम क्या बोलते हैं, विशेष। जैसे <clears throat> अगर मैं बोलूं लंबा लड़का, तो लड़का क्या हो गया, संज्ञा, और लंबा क्या हो गया, उसका विशेषण। लेकिन लंबा जो विशेषण है उसका विशेष क्या हुआ, लड़का। तो जब भी विशेषण आएगा अपने विशेष्य के साथ आएगा, ठीक। तो अब आप इसके बाद हम चलते हैं, देखिए visheshan ke bhed, गुणवाचक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण, संख्यावाचक, सर्वनामिक। एक छोटा सा डिवीजन है। जब हम परिमाण, परिमाण का मतलब मात्रा की बात करते हैं तो निश्चित मात्रा भी होती है, अनिश्चित मात्रा भी होती है। जब हम संख्या की बात करते हैं तो निश्चित संख्या भी होती है, अनिश्चित संख्या भी, भी होती है। तो विशेषण का ये छोटा भेद है, लेकिन वास्तविक रूप से एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको इतने सारे भेद पढ़ने हैं, विशेषण के इतने भेद पढ़ने हैं। देखिए जो आकार प्रकार रूप रंग बताए, जो विशेषण आकार प्रकार रूप रंग बताए उसे आप क्या बोलेंगे, गुण। अर्थात अर्थात संज्ञा और सर्वनाम का गुण बताए, जो विशेषण संज्ञा और सर्वनाम का गुण बताए उसे क्या बोलेंगे, गुणवाचक विशेषण। जैसे आकार, प्रकार, रूप, रंग, अवस्था। जो विशेषण संज्ञा और सर्वनाम की संख्या बताए, दो लड़के, चार लड़के, पांच लड़के, तो जो विशेषण संज्ञा और सर्वनाम की संख्या बताए उसे हम क्या बोलेंगे, संख्यावाचक विशेषण। उसी तरह से जो विशेषण सर्वनाम जब विशेषण की तरह प्रयोग हो, सर्वनाम जब विशेषण की तरह प्रयोग हो तो इसे हम क्या बोलेंगे, सर्वनामिक विशेषण।
देखिए, वो विशेषण जो मात्रा बताए, विशेषण जब मात्रा बताता है तो उसे परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। देखिए, प्रश्नवाचक सर्वनाम आ जाए, सर्वनाम विशेषण पढ़ने के लिए आवश्यक है कि आप सर्वनाम पढ़ें। अगर आप सर्वनाम को बहुत अच्छी तरह से पढ़े हैं तो विशेषण अपने आप खुल जाएगा सिमसिम दरवाजे की तरह। प्रश्नवाचक सर्वनाम जब विशेषण की तरह प्रयोग आ जाए, प्रश्नवाचक सर्वनाम जब जैसे प्रश्न कौन लड़का किसकी गाय, तो जैसे लंबा लड़का काली गाय, उसी तरह से किसकी गाय और कौन लड़का, ये क्या हुआ? प्रश्नवाचक विशेषण। मतलब प्रश्नवाचक सर्वनाम का जब हम विशेषण की तरह प्रयोग कर देते हैं संज्ञा के साथ तो वो क्या हो जाता है? प्रश्नवाचक विशेषण। उसी तरह से व्यक्तिवाचक, व्यक्तिवाचक सर्वनाम का या व्यक्तिवाचक संज्ञा का, व्यक्तिवाचक संज्ञा का जब हम विशेषण की तरह प्रयोग कर देते हैं, देखिए व्यक्तिवाचक संज्ञा का विशेषण की तरह कैसे प्रयोग करते हैं। जैसे हम बोले दार्जिलिंग चाय, दार्जिलिंग व्यक्तिवाचक संज्ञा है और चाय भी संज्ञा है, लेकिन चाय के साथ दार्जिलिंग लग गई तो वो क्या हो गया? व्यक्तिवाचक विशेषण। फिर हम बात कर रहे हैं जैसे आसाम चाय, तो आसाम क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा है और चाय, आज तो चाय की विशेषता क्या है? आसाम। तो ये व्यक्तिवाचक संज्ञा को जब हम विशेषण के रूप में प्रयोग करते हैं, भारतीय टीम, पटियाला सूट, तो ये सब क्या है? व्यक्तिवाचक विशेषण। उसी तरह से तुलना करते हैं, अधिक बुद्धिमान है, सबसे अधिक बुद्धिमान है, अच्छा है, उससे अच्छा है, सबसे अच्छा है, तो ये क्या है? तुलनावाचक विशेषण है। उसी तरह से संबंधवाचक विशेषण भी होता है। तो पहले आप देखिए ज़्यादातर सर्वनाम, सर्वनाम को हम विशेषण की तरह यूज कर रहे हैं और उसके बाद गुण संख्या और व्यक्तिवाचक संज्ञा को भी हम यूज कर रहे हैं। देखिए यहाँ गुणवाचक विशेषण मतलब जो विशेषण है वो किसी संज्ञा सर्वनाम के आकार, प्रकार, रूप, रंग, गुण, दोष, आकार, प्रकार, यही लिखा है। देखिए रूप, रंग, गुणवत्ता या गुण, दोष, आकार, प्रकार को बताता है, उसे हम क्या बोलेंगे? गुणवाचक विशेषण। यहाँ एक वैरायटी दी गई है, जैसे स्वाद, खट्टा, मीठा, नमकीन, मीठा पानी, तो पानी संज्ञा हो गया और मीठा क्या है? स्वाद बोधक। आकार बोधक, देखिए सुडौल शरीर, सुडौल शरीर, तो ये आकार बताता है। रंग बोधक, पीला फूल, इस तरीके से ये इसके विभेद हैं। आप ध्यान से देखिएगा, इसको पढ़ लीजिएगा। गुणवाचक, सुंदर, सुंदर मकान, काल बोधक, पुराना घर, नया कपड़ा। तो ये जिस तरीके से गुण बताएगा उसमें बोधक आप लगा दीजिएगा। देखिए बोधक, बोधक मतलब बताने वाला। अगर गुणवाचक विशेषण में आकार बताने वाला है तो आकार बोधक है, स्वाद बताने वाला है तो स्वाद बोधक है, रंग बताने वाला है तो रंग बोधक है, गुण बताने वाला है तो गुण बोधक है। इनको हम कॉमनली क्या बोलते हैं? गुणवाचक। देख रहे हैं ना, देखिए स्थान न बता रहा है तो स्थान बोधक है, भाव बता रहा है तो भाव बोधक है, अवस्था बता रहा है तो अवस्था बोधक है, दिशा बता रहा है तो दिशा बोधक है, दोष। इस तरीके से जो गुण बोध करेगा, जैसे दिशा का बोध करेगा तो दिशा बोधक हो गया वो, तो गुणवाचक के बहुत सारे भेद होते हैं। तो ये उदाहरण के माध्यम से यहाँ दिया हुआ है और याद रखिएगा इनको आप किसी संज्ञा के साथ जोड़ देंगे तो यह स्थान बोधक, भावबोधक, अवस्था बोधक, दिशा बोधक हो जाएगा। देखिए संख्यावाचक विशेषण, संज्ञा और सर्वनाम की संख्या। देखिए जिस शब्द से संख्या के बारे में और वो शब्द क्या है विशेषण की तरह प्रयोग हो जाए। मैंने कहा देखिए संख्या दो प्रकार का होगा, निश्चित संख्या और अनिश्चित संख्या। निश्चित संख्या और अनिश्चित संख्या। जैसे तीन कलम, एक पन्ना, दो रुपए, तीन रुपए, ये क्या हो गया, निश्चित संख्या बता रहा है। लेकिन निश्चित संख्या में भी कई होते हैं। मैंने कहा ना संख्यावाचक विशेषण दो प्रकार के होंगे, एक निश्चित संख्या और एक अनिश्चित संख्या। ढेर सारी कलम अनिश्चित संख्या है, लेकिन तीन कलम क्या हो गया, निश्चित संख्या। तो संख्यावाचक को हम निश्चित और अनिश्चित दोनों में पढ़ेंगे। जब हम निश्चित पढ़ते हैं तो निश्चित के कई प्रकार होते हैं, जैसे पूर्ण संख्या बोधक, फिर उसी तरह से क्रमवाचक। संख्या संख्या तो होगी लेकिन उससे क्रम का पता चलेगा। आठवां मंजिल, ठीक, चतुर्थ मंजिल, ग्यारहवां विद्यार्थी, ये क्या है, क्रम है। संख्या जब क्रम बताती है तो उसे क्या बोलते हैं, क्रमवाचक निश्चित संख्या विशेषण। उसी तरह से जैसे पूर्णांक होता है, अपूर्णांक, सवा, पौने, ढाई, साढ़े तीन, साढ़े तीन किलो दे दो और तीन किलो दे दो, इसमें अंतर आप समझ रहे हैं। किसी से आप मांगे कि साढ़े तीन किलो चावल दो और तीन किलो चावल दो, तीन किलो पूर्णांक हो गया, संख्यात्मक पूर्णांक है, और साढ़े तीन क्या है, अपूर्ण संख्या बोधक है। फिर उसी तरह से प्रत्येक, हर एक, ये सब क्या है, प्रत्येक आदमी, हर एक आदमी, तो इस तरीके से ये क्या है, प्रत्येक बोधक निश्चित। इसका मतलब हम जिस शब्द का प्रयोग करेंगे अगर वो प्रत्येक बोधक है और संज्ञा के साथ आया है तो प्रत्येक बोधक निश्चित संख्या विशेषण हो जाएगा। समूहवाचक, पांचों लोगों को बुलाओ तो पांच संख्या है, पांचों जब बोलेंगे, तीनों बोलेंगे, दोनों लोगों को बुलाओ तो वो क्या है, समूह में हो जाएगा। तो ये जो डिवीजन है ना, ये प्रयोग के आधार पर है। क्रमवाचक, अपूर्ण, प्रत्येक, समूह, आवृत्ति, दुगना दे दो, तीन गुना चावल, तो इसका मतलब क्या है, ये प्रयोग के आधार पर भी इसका क्या है, विभाजन किया गया है। तो आप फिर वही मूल परिभाषा को याद रखिए, हमेशा डियर मूल परिभाषा को याद रखिए कि संज्ञा और सर्वनाम के साथ आएगा। यदि वो संख्या है दो लड़के, तीन लड़के, पहला लड़का, पांचों लड़के, देख रहे हैं आप, तो आप आसानी से विभेद करते हैं। जब मैं कह रहा हूं पांचों लड़कों तो वो समूहवाचक हो गया। जब मैं बोल रहा हूं पांच लड़के तो दोनों संख्यावाचक हैं, एक निश्चित संख्या बता रहा है और एक समूह बता रहा है। पांच लड़के और पांचों लड़के में मैं आपसे पूछूं अंतर क्या है, तो पांचों लड़कों में संख्या दोनों में है, पांचों में समूह है क्योंकि पांचों एक साथ, और पांच लड़के में निश्चित संख्या है। तो ये प्रयोग के आधार पर विभाजन है। आप घबराइएगा मत, इनको रटने की जरूरत नहीं है, आप प्रयोग के आधार पर देखें। ठीक, जैसे दुगुना धन दे दो, तो दुगुना क्या है? आवृत्ति बता रहा है। तो इसको जिस तरीके से प्रयोग करेंगे उसी के अनुसार इसका नाम लिख दिया जाएगा। संख्या क्रम बताए, संख्या पूर्णांक बताए, संख्या प्रत्येक बताए, संख्या आवृत्ति बताए, तो इस तरह से इसका विभाजन हम कर देंगे। फिर उसके बाद अनिश्चित संख्यावाचक, मैंने कहा ना जब संख्या निश्चित ना हो, कितने, देखिए छात्र, अगर मैं बोलूं कितने छात्र, दो छात्र तो निश्चित हो गया, कितने छात्र में छात्रों की संख्या निश्चित नहीं है। जब संख्या निश्चित नहीं होगी, संख्या निश्चित नहीं होगी तो आप भी उसे क्या कहेंगे? अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। कितनी देर, दो बजे, लेकिन अगर मैं बोलूं दो मिनट देर, लेकिन मैं बोल दूं कितनी देर, तो एक में निश्चित संख्या है और एक में अनिश्चित संख्या है। देखिए ये कितनी, कितने छात्र, कितनी देर, कितने फल, पीला फल गुणवाचक है, आकार प्रकार रूप रंग बता रहा है। दो फल संख्यावाचक है, दोगुना फल देख रहे हैं आवृत्तिवाचक है, लेकिन कितने फल क्या है? अनिश्चित संख्यावाचक है। तो विशेषण का जो विभाजन है वो प्रयोग के आधार पर, हर बार मैं ये कह रहा हूं, आप विशेषण समझे, संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता जिस प्रकार से बताएगा उसको पहले रखिए और सर्वनाम के बारे में स्पष्ट ज्ञान रखिए और फिर इसका विभाजन अपने आप समझ में आता चला जाएगा। देखिए सर्वनामिक विशेषण, जब सर्वनाम विशेषण की तरह प्रयोग हो, जब सर्वनाम किसकी तरह विशेष विशेषण की तरह प्रयोग हो तो उसे हम क्या बोलेंगे? सर्वनामिक विशेषण। आपने सर्वनाम पढ़ रखा है तो अब आप न जानते हो तो आप सर्वनाम वाला लेक्चर देखिए। जैसे यह संकेतवाचक सर्वनाम है, मैं बोलूं लंबा लड़का और उसकी जगह बोल दूं यह लड़का, तो यह क्या है? सर्वनाम, लेकिन संज्ञा के साथ आया है, संकेत कर रहा है लड़के की तरफ, इसीलिए यह लड़का में यह क्या हो गया? यह क्या है? देखिए लंबा लड़का और यह लड़का, यह विशेषण है, लेकिन यह विशेषण लड़के का है और मूल रूप से यह क्या है? सर्वनाम। यह, वह, ये, वे, ये सब, ये सब क्या है? सर्वनाम है। तो लड़का संज्ञा हो गया। इसको हम कई तरीके से परिभाषित करते हैं, आकार प्रकार रूप रंग बताएंगे तो लंबा लड़का, लेकिन यह लड़का में यह क्या है? सर्वनाम, और ये सर्वनाम इस संज्ञा की विशेषता बता रहा है, इसीलिए इसे हम क्या बोलेंगे? सर्वनामिक विशेषण। तो इस तरीके से ये एग्जाम्पल आपको पूरी तरह से समझ में आ गया होगा। देखिए सर्वनामिक विशेषण के छह भेद होते हैं। मैंने कहा ना, अगर आपको सर्वनामिक विशेषण जानना है तो आप सर्वनाम का वीडियो अवश्य देखें। संकेतवाचक सर्वनाम जैसे यह वह मैंने अभी बताया, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम, मौलिक सर्वनाम और यौगिक सर्वनाम।
तो ये सर्वनामिक विशेषण के भेद हैं। तो सर्वनामिक विशेषण समझने के लिए आप सर्व, जैसे संकेतवाचक, यह वह क्या है, संकेतवाचक सर्वनाम, लेकिन यह वह जब संज्ञा के साथ लग जाएगा तो उसे क्या बोलेंगे, संकेतवाचक सर्वनामिक विशेषण। प्रश्नवाचक, जैसे अब मैं बोलूं यह लड़का, संकेतवाचक सर्वनामिक है, मैंने बोल दिया कौन लड़का, कौन लड़का, तो ये प्रश्न बना देगा, और कौन क्या है, प्रश्नवाचक सर्वनाम है, लेकिन चूंकि लड़के के साथ आया इसलिए क्या हो जाएगा, प्रश्नवाचक सर्वनामिक विशेषण। तो ये जो सर्वनामिक विशेषण का भेद है ये भी प्रयोग के आधार पर ही है। देखिए व्याकरण पूरी तरह गणितीय सिद्धांत पर आधारित होता है, मैथमेटिकल रूल होते हैं। देखिए संबंधवाचक सर्वनाम, सर्वनामिक में संबंध अगर बात हो रही है, आपने संबंधवाचक सर्वनाम पढ़ा है, और जब संबंधवाचक सर्वनाम जैसे मेरा घर, उसकी किताब, मेरा घर अच्छा घर, तो अच्छा आकार प्रकार रूप रंग वाली बात आ गई, मेरा क्या है, संबंधवाचक सर्वनामिक विशेषण है। तो जहां पर मेरा, हमारा, तेरा, इनके साथ संज्ञा लग जाए तो ये क्या हो जाएगा, संबंधवाचक सर्वनाम विशेषण हो जाएगा। उसी तरह से मूल विशेषण को जब हम दो से जोड़ देंगे तो उसे हम क्या बोलेंगे, यौगिक सर्वनामिक विशेषण। फिर व्यक्तिवाचक विशेषण, मैंने कहा था ना व्यक्तिवाचक संज्ञा भी विशेषण की तरह काम करती है। व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या है, जिसका एक विशेष नाम हो, जिसका एक विशेष नाम हो, पर्टिकुलर नेम हो, उसे हम व्यक्तिवाचक विशेषण कहते हैं। तो व्यक्तिवाचक संज्ञा से भी विशेषण बनाया जा सकता है। इसके लिए आप संज्ञा की वीडियो देखिए। जैसे मैंने कहा साड़ी, यह भी एक संज्ञा है, और बनारस एक शहर का नाम है, बनारसी साड़ी, आसाम चाय, भारतीय टीम। देखिए टीम समूहवाचक संज्ञा है और भारतीय व्यक्तिवाचक है, तो समूहवाचक संज्ञा के साथ अगर व्यक्तिवाचक कोई शब्द लग गया तो वो व्यक्तिवाचक संज्ञा टीम की विशेषता बता रही है ना। भारतीय टीम कहने का मतलब ऑस्ट्रेलियाई टीम नहीं होगा। पटियाला सूट कहा जाएगा तो बंगलौरी सूट नहीं होगा। इसका मतलब पटियाला विशेष है, भारतीय विशेष है, आसाम विशेष है, बनारसी विशेष है। और जब ये संज्ञा के साथ लग जाती हैं तो विशेषण का काम करती हैं। इसे हम व्यक्तिवाचक विशेषण कहते हैं। मैं बार बार ये रिपीट कर रहा हूं कि आप विशेषण संज्ञा और सर्वनाम के साथ कुछ भी रख दीजिए जो उसको मर्यादित कर दे, जो उसको लिमिट कर दे। जैसे लड़का, अब देखिए यहां चाय, अगर मैं गर्म चाय कर दूं तो चाय की मर्यादा सीमित हो गई, गर्म चाय, ठीक, ये अवस्था चाय की अवस्था का बोध कर रहा है। गर्म क्या हो गया, विशेषण। ठंडी चाय, उबलती हुई चाय, आसाम चाय। तो संज्ञा को जो मर्यादित कर दे, जब आप विशेषता का मतलब ही होता है मर्यादित कर देना, चाहे वो आकार प्रकार रूप रंग से मर्यादित कर दे, चाहे वो सर्वनाम से मर्यादित कर दे, चाहे वो संख्या से मर्यादित कर दे, चाहे वो निश्चित संख्या से मर्यादित कर दे, चाहे वो अनिश्चित संख्या से मर्यादित कर दे, चाहे वो निश्चित परिमाण से मर्यादित कर दे, चाहे वो अनिश्चित परिमाण से मर्यादित कर दे, जिस भी तरीके से संज्ञा को मर्यादित लिमिट कर दिया जाएगा। यहां मर्यादित करने का मतलब वह शब्द जो उसके अर्थ को विशेष बना देगा उसे ही कहते हैं मर्यादित करना। तो देखिए, जब व्यक्तिवाचक संज्ञा किसी संज्ञा के अर्थ को मर्यादित कर दे तो वह क्या हो जाएगा, व्यक्तिवाचक विशेषण। तो संज्ञा को मर्यादित करने वाले शब्द क्या कहलाते हैं, विशेषण। और जिस तरीके से वो मर्यादित करते हैं वही उसका विभाग और उपविभाजन हो जाता है। आगे फिर देखिए संबंधवाचक विशेषण, मैंने बता दिया था ना, एक संबंधवाचक विशेषण है और एक संबंधवाचक सर्वनामिक विशेषण है। तो संबंधवाचक सर्वानिक सर्वनामिक विशेषण में मेरा घर, तेरा घर, उसकी किताब, उसकी साइकिल, मेरी साइकिल। देखिए, जब विशेषण का प्रयोग करके किसी वस्तु और व्यक्ति का संबंध दूसरे और वस्तु और व्यक्ति के साथ बताया जाए तो उसे क्या बोलेंगे, संबंधवाचक विशेषण। यह एग्जाम के लिए एक क्वेश्चन है, अंदरूनी क्या है? अंदरूनी शब्द अंदर से बना है जो कि एक क्रिया विशेषण है। भीतरी शब्द भीतर से बना है जो कि एक क्रिया विशेषण है। लेकिन अंदरूनी भीतरी, जैसे शरीर के अंदरूनी हिस्से में क्या है। फ्रेंड्स, परिमाणवाचक, मैंने कहा ना परिमाण का मतलब होता है क्वांटिटी। क्वांटिटी जैसे जितने भी मटेरियल नाउन है, द्रव्यवाचक संज्ञाएं हैं, पानी, घी, तेल, अनाज, उनका परिमाण होता है, क्वांटिटी होती है, ठीक है ना। मात्रा, जो संज्ञा या सर्वनाम की मात्रा, नाप नाप तौल की मात्रा, मेजरमेंट की मात्रा को बताते हैं, उसे परिमाणवाचक भी कहते हैं। ये भी निश्चित है और अनिश्चित है। देखिए, अगर मैं बोलूं बहुत दूध, तो दूध को हम गिन नहीं सकते, दस दूध, बीस दूध, तीस दूध नहीं कर सकते। तो है तो ये द्रव्य दूध, लेकिन हम इसकी निश्चित संख्या नहीं बता सकते। बहुत दूध क्या है, अनिश्चित परिणाम। और मैं बोल दूं एक लीटर दूध, तो ये क्या हो गया, निश्चित परिमाण। बहुत दूध और एक लीटर दूध, अंतर आप समझ पा रहे हैं ना। इस तरीके से ढेर सारे क्वेश्चन बनते हैं। तो आप संज्ञा को लीजिएगा और फिर उसके विशेषण को समझिएगा, चाहे वो आगे आए चाहे वो पीछे आए। फिर आप देखिएगा कि ये सर्वनाम है या आकार प्रकार रूप रंग बताता है या फिर संख्या बताता है, संख्या में कौन सा है। फिर ये परिमाण बताता है, परिमाण में ये निश्चित है कि अनिश्चित है। इस तरीके से बड़े आसानी से आप क्या करेंगे, विशेषण के चार्ट को समझ सकते हैं। और आप इसी प्रक्रिया से विशेषण समझें।
देखिए फिर तुलना बोधक विशेषण, जब हम तुलना करते हैं, कई बार दो वस्तुओं के में दो गुण की तुलना की जाती है। तुलना करने के लिए दो का होना जरूरी है ना, तो जब हम तुलना करते हैं दो वस्तुओं में गुणों का, तो वो तुलनावाचक विशेषण हो जाता है, जिसको आप इंग्लिश में डिग्री बोलते हैं। पॉजिटिव डिग्री, कंपैरेटिव डिग्री और सुपरलेटिव डिग्री। पॉजिटिव, कंपैरेटिव और सुपरलेटिव वही है। पॉजिटिव डिग्री मूल अवस्था, जहां एक ही वस्तु और व्यक्ति की विशेषता का गुणधर्म की बात हम करते हैं तो वो क्या है, मूल अवस्था है। ठीक, मैं बड़ा होकर वीर सैनिक बनना चाहता हूं। देखिए, जिंदगी में एक शेर की भांति निडर होना चाहता हूं। मैं बड़ा होकर वीर सैनिक बनना चाहता हूं। देखिए वीर सैनिक, वो तुलना कर रहा है, अपनी तुलना किससे कर रहा है, वीर सैनिक से, किसी और से नहीं कर रहा है, अपनी ही तुलना वीर सैनिक से कर रहा है। ठीक, वो एक शेर की भांति, देखिए तुलना क्या है, निडर, निडर शेर का गुण है, तो वो अपनी तुलना शेर की निडरता से कर रहा है, तो ये क्या हो गया, मूल अवस्था, पॉजिटिव डिग्री ऑफ adjective. देखिए कंपैरेटिव डिग्री को हम उत्तर अवस्था बोलते हैं, जहां तुलना की जाए और एक को श्रेष्ठ माना जाता है तो उत्तर अवस्था होती है। जैसे अधिक सुंदर ज्यादा सुंदर, अधिक बुद्धिमान, तुमसे ज्यादा दयालु हूं, तुलना हो गई ना दो लोगों के बीच में, मैं तुमसे ज्यादा दयालु हूं। रीता रीना से अधिक बुद्धिमान है, तुलना की गई दोनों की बुद्धियों में ना, तो एक अधिक निकल गया ना। हुसैन बोल्ट से तेज मिल्खा सिंह दौड़ते हैं या भागते हैं, तो ये क्या है, उत्तर अवस्था है। उसी प्रकार जब हम सुपरलेटिव डिग्री की बात करते हैं, उनमें से एक को सर्वश्रेष्ठ बताया जाए तो वो क्या हो जाता है, सुपरलेटिव। जब सर्वश्रेष्ठ हो जाए तो क्या हो जाता है, इसीलिए इसे हम उत्तम अवस्था, सुपरलेटिव डिग्री कहते हैं। जैसे विशाल, अधिक विशाल और विशालतम, विशालतम का मतलब अब ये उत्तम अवस्था है, ठीक, सबसे सुंदर, अब इसकी तुलना नहीं, ये सर्वश्रेष्ठ हो गया। तो जब उत्तम अवस्था सुपरलेटिव आती है तो वो सर्वश्रेष्ठ हो जाता है। इसको एक लिस्ट से आप समझें, मूल अवस्था, positive degree, comparative degree, superlative degree. महान, महानतर, महानतम, विशाल, विशालतर, विशालतम, सुंदर, सुंदरतर, सुंदरतम। देख रहे हैं ना, तो ये क्या है, पॉजिटिव डिग्री, कंपैरेटिव डिग्री और सुपरलेटिव डिग्री। इस तरीके से आप देखें विशेषण, प्रश्नवाचक विशेषण, मैंने कहा प्रश्नवाचक सर्वनाम को आप विशेषण की तरह प्रयोग कर लें, ठीक है ना। प्रश्नवाचक सर्वनाम को आप विशेषण की तरह प्रयोग कर लें तो उसे क्या बोलेंगे, प्रश्नवाचक विशेषण। तुम कौन सी वस्तु के बारे में बात कर रहे हो, तुम लाल वस्तु के बारे में बात कर रहे हो, तुम खोई हुई वस्तु के बारे में बात कर रहे हो। यहाँ कौन, जैसे लाल वस्तु उसी तरह से कौन क्या आ गया, कौन प्रश्नवाचक बना रहा है और वस्तु की विशेषता भी बता रहा है, ठीक है ना।
तो आप देखें लाल वस्तु की जगह क्या गया, कौन वस्तु, तो ये प्रश्नवाचक सर्वनाम जब संज्ञा के साथ जुड़ जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्रश्नवाचक विशेषण। तो विशेषण समझने के लिए संज्ञा और सर्वनाम को ढंग से पढ़ लीजिए और ये सोचिए कि संज्ञा और सर्वनाम को मर्यादित जिस तरीके से किया जाएगा, मैं बार बार जोर दे के कह रहा हूं, वो विशेषण के प्रकार और उनका उपविभाजन हो जाएगा। आपके समझ में कितनी आसानी से ये विशेषण आया, आप ध्यान दीजिएगा। विशेषण पढ़ने से पहले आप पहले संज्ञा पढ़ लें, फिर सर्वनाम पढ़ लें, फिर विशेषण क्या होता है जो संज्ञा और सर्वनाम को मर्यादित कर दे, जिस तरीके से मर्यादित करेगा वही उसका विभाजन और नाम हो जाएगा। आप हमें सपोर्ट करें, शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट अवश्य दें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।